आज हम डिस्कस करने के लिए आए हैं आपके पास छोटा बट बहुत ही शानदार chapter, that is redox reaction. सब कुछ इंक्लूड किया है यार हमने चैप्टर में ना, कोई भी चीज ऐसी छोड़ी नहीं है, कोई भी टॉपिक जो इंक्लूड ना किया हो, एवरीथिंग is there, जिसमें ऑक्सीडेशन भी होती है और रिडक्शन भी होती है। मोहतरमा दोनों फोन से बात कर रही हैं, मजनू भाई से भी और उनके भाई से भी। बिल्कुल बिल्कुल, कुछ ऐसे केसेस हैं जिनमें आपको स्ट्रक्चर बनानी ही पड़ेगी। विदाउट स्ट्रक्चर आकर अगर आप इन्हें करने की कोशिश करोगे तो आपका आंसर गलत आने के चांसेस ज्यादा रहेंगे। एक एलिमेंट को कोई दूसरा एलिमेंट आके क्या कर देगा, that is replace कर देगा, है ना। होता है ना कभी-कभी एक रिलेशनशिप में बीएफ को बीएफ रिप्लेस कर देता है, बीएफ को बीएफ रिप्लेस कर देता है, ये कैसी बात है? अरे भाई बॉयफ्रेंड को बेस्ट फ्रेंड जो है वो रिप्लेस कर देता है, है ना। हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? Myself Amit Mahajan and welcome you all on this incredible platform of Physics Wallah. तो कैसे हैं यार आप सब लोग? होप सो आप सब लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। First of all, thank you for giving this so much love for the all the videos जो हमने अभी तक डाली हैं Mind Map series में, उसी को कंटिन्यू करते हुए आज हम डिस्कस करने के लिए आए हैं आपके पास छोटा बट बहुत ही शानदार chapter, that is redox reaction. ऐसा चैप्टर जो कहीं ना कहीं कभी-कभी आप देखेंगे कि इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में भी यूज होगा, ठीक है, या कहीं और चैप्टर्स में भी, इक्विलिब्रियम में भी यूज होगा। तो आइए फिर without wasting any time start करते हैं आज की क्लास। सबसे पहले क्या-क्या पढ़ेंगे? सब कुछ इंक्लूड किया है यार हमने चैप्टर में ना, कोई भी चीज ऐसी छोड़ी नहीं है, ठीक है, कि जिसमें हमने आ, कोई भी टॉपिक जो इंक्लूड ना किया हो। Everything is there from the basics like oxidation reduction क्या होती है, ऑक्सीडेशन नंबर कैलकुलेट कैसे करते हैं, कुछ अच्छे केसेस ऑक्सीडेशन नंबर के, types of redox reaction, balancing, N factor calculation, redox titration, सब कुछ हम लोगों ने डिस्कस किया है यहां पर। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मजनू भाई की तरह के क्या redox reaction क्या होती है? वो रिएक्शन जिसमें ऑक्सीडेशन भी होती है और रिडक्शन भी होती है, ठीक है, आप देख ही रहे हैं, है ना, जिसमें ऑक्सीडेशन भी होती है और रिडक्शन भी होती है। मोहतरमा दोनों फोन से बात कर रही हैं, मजनू भाई से भी और उनके भाई से भी। बिल्कुल बिल्कुल, बट सर ये तो पता चल गया कि redox reaction वो होती है जिसमें ऑक्सीडेशन और रिडक्शन होती है, बट ऑक्सीडेशन क्या होती है, रिडक्शन क्या होती है, आइए उनके बारे में भी बात करते हैं, ठीक है। सबसे पहले बात करेंगे हम ऑक्सीडेशन के बारे में। देखिए ओल्ड डेफिनेशन तो ये थी पुराने टाइम की कि जो भी ऑक्सीजन ले लेता है या हाइड्रोजन दे देता है, उसको क्या बोलते हैं हम लोग? ऑक्सीडेशन। बट इससे डेफिनेशन की लिमिटेशन थी, भाई रिएक्शन के अंदर ऑक्सीजन या हाइड्रोजन होना चाहिए तभी आप बता पाएंगे, ठीक है। इसी कारण इस डेफिनेशन को रिप्लेस कर दिया गया नए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्सेप्ट से, और वो क्या कहता है? ऑक्सीडेशन उसका होता है जिसके इलेक्ट्रॉन लॉस होते हैं। यानी कि जब आप रिएक्टेंट से प्रोडक्ट की तरफ जाएंगे, अगर लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है तो समझ जाइए कि क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। जिसका एग्जाम्पल एक ये रहा, एक और ये रहा। यहां पर सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन लूज किया है, उस पर प्लस वन चार्ज आ गया। कैल्शियम ने दो इलेक्ट्रॉन लूज किए हैं, उस पर प्लस टू चार्ज आ गया। एल्यूमिनियम ने यहां पर अगर तीन इलेक्ट्रॉन लूज किए होते तो प्लस थ्री चार्ज आ जाता, ठीक है। सर क्या हमेशा पॉजिटिव चार्ज ही आएगा इलेक्ट्रॉन लॉस करने पर? नहीं नहीं, पॉजिटिव चार्ज इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। अब वो रिजल्टेंट में पॉजिटिव आएगा कि नहीं आएगा उसके बारे में तो देखो बात करनी पड़ेगी, ठीक है। हमेशा ऑक्सीडेशन तब होगी जब इलेक्ट्रॉन लॉस होंगे। जब भी इलेक्ट्रॉन लॉस होंगे हमेशा ये याद रखिएगा कि जो पॉजिटिव चार्ज है वो इंक्रीज हो जाएगा, या नेगेटिव चार्ज होगा अगर रिएक्टेंट में तो प्रोडक्ट में आने पर वो डिक्रीज हो जाएगा। सर इसका एग्जांपल देना, देते हैं ना, सी एल माइनस वन में था, इसने एक इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया तो जीरो पे आ गया। हाँ सर, नंबर लाइन सिस्टम में माइनस वन से एक राइट की तरफ जाओगे तो जीरो चार्ज ही आएगा, देख रहे हैं उस पर जीरो ही आया, इस पे ऑलरेडी जीरो था, इसने तीन इलेक्ट्रॉन लूज कर दिए, तो नंबर लाइन सिस्टम में जब आप लेफ्ट टू राइट जाओगे तीन स्टेप तो प्लस थ्री ही आता है, बिल्कुल सही है सर, एंड सो ऑन। ऐसे भी और एग्जांपल देख सकते हैं, ठीक है। सिमिलरली सर रिडक्शन क्या होता है, जो इसका रिवर्स होगा। रिडक्शन में क्या होगा, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा, पॉजिटिव चार्ज डिक्रीज हो जाएगा या नेगेटिव चार्ज इंक्रीज हो जाएगा। सर क्या उसके एग्जांपल बता सकते हो? बिल्कुल, इनको रिवर्स कर दो, ये देखो Cl plus one electron gives you Cl negative, हो गया कि नहीं, नेगेटिव चार्ज इंक्रीज, यहां पर चार्ज जीरो था, यहां पर माइनस वन आ गया, नेगेटिव इंक्रीज हो गया। एल्यूमिनियम थ्री पॉजिटिव में तीन इलेक्ट्रॉन गेन कर दिए, देखिए हो गया कि नहीं, पॉजिटिव चार्ज डिक्रीज, पहले पॉजिटिव चार्ज प्लस थ्री था, अब उसमें तीन इलेक्ट्रॉन डाले हैं तो कितना हो गया, जीरो हो गया ना, plus three minus three comes out to be zero, ठीक है। यहां पर हमने इसको डायग्राम की हेल्प से भी रिप्रेजेंट किया हुआ है, बट ये वो है जिसका ऑक्सीडेशन हो रहा है और ये वो है जिसका क्या हो रहा है, दैट इज रिडक्शन हो रहा है ना। बड़ी खतरनाक सी तस्वीर है आपके सामने, बट समझ आ गया होगा कि जब भी REDOx REACTION होगी जिसका ऑक्सीडेशन हो रहा है वो इलेक्ट्रॉन देगा किसको, जिसका रिडक्शन हो रहा है, यानी कि रिडक्शन वाले ने इलेक्ट्रॉन गेन कर लिए हैं, ऑक्सीडेशन वाले ने इलेक्ट्रॉन क्या कर दिए हैं, लूज कर दिए हैं, है ना।
नेक्स्ट सर, ऑक्सीडेशन नंबर होता क्या है? ठीक है, आप चाहो तो एक एग्जांपल भी दे देता हूं पहले मैं आपको REDOX REACTION का। Calcium plus chlorine gives you calcium chloride. यहाँ पर ये जीरो है, ये जीरो है, यहाँ पर प्लस टू इसका ऑक्सीडेशन नंबर होगा, इसका माइनस वन। देखिए आप जीरो से प्लस वन प्लस टू गए हैं तो इसका मतलब इसका पॉजिटिव चार्ज इंक्रीज हो गया है, इसका ऑक्सीडेशन हो गया है। यहाँ पर आप जीरो से माइनस वन गए हैं तो इसका मतलब इसने नेगेटिव चार्ज बढ़ गया, इसका मतलब इसका रिडक्शन हुआ है। तो इस रिएक्शन को क्या बोलेंगे आप? REDOx REACTION, जिसमें किसी का ऑक्सीडेशन भी हुआ है एज वेल एज रिडक्शन भी हुआ है। सर बट जो आपने अभी ऑक्सीडेशन नंबर निकाला कैल्शियम क्लोराइड में, वो कैसे फाइंड आउट करते हैं? या पहले ये बताइए ऑक्सीडेशन नंबर होता क्या है। ठीक है, ये एक इमेजिनरी या रियल चार्ज भी हो सकता है किसी एटम पर कंबाइंड स्टेट में। समझाने के लिए समझा देता हूं। जैसे ये देखिए CO2, कोई कहे कि इसमें कार्बन का ऑक्सीडेशन नंबर क्या है, डेफिनेशन समझाने के लिए बता रहा हूं, बहुत आसान है। देखो भाई, क्या कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन ने दो ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड बना रखी है? यस। तो क्या जब भी इन दोनों बॉन्ड्स को तोड़ा जाएगा क्या इस पे कोई चार्ज आएगा और इस पे कोई चार्ज आएगा? यस। सिमिलरली कार्बन की ये दो बॉन्ड भी अगर तोड़ूंगा तो क्या इस पे भी कोई चार्ज आएगा और इस पे भी कोई चार्ज आएगा? यस। जो टोटल चार्ज आएगा बॉन्ड तोड़ने के ऊपर उसे बोलेंगे ऑक्सीडेशन नंबर। जो टोटल चार्ज आएगा बॉन्ड तोड़ने के ऊपर उसे क्या बोलेंगे हम? ऑक्सीडेशन नंबर। ठीक है सर, ऑक्सीडेशन नंबर को निकालने के क्या कोई रूल्स भी होते हैं? हाँ दीदी हाँ, वो रूल्स होते हैं। वो कौन से होते हैं वो बात करते हैं। सबसे पहले जब भी कोई एलिमेंट अपने ही एटम के साथ बॉन्ड बना रखी है तो उसका ऑक्सीडेशन नंबर जीरो होगा, जिसको अदर वर्ड्स में ऐसे भी बोल सकते हैं, सारे एलिमेंट्स का एलिमेंट्री स्टेट में ऑक्सीडेशन नंबर जीरो होगा। ठीक है, एलिमेंट्री स्टेट क्या होती है? जैसा नेचर में पाया जाता है, थर्मोडायनेमिक्स में सीखा भी हमने। हाइड्रोजन की एलिमेंट्री स्टेट क्या होगी? H two gas. क्लोरीन की क्या होगी? Cl two gas. Br की क्या होगी? Br two liquid. Sodium की क्या होगी? Na। कैल्शियम की क्या होगी? Ca। ठीक है, इन सब में ऑक्सीडेशन नंबर क्या होगा? जीरो। या फिर वही दूसरी डेफिनेशन, जब एक एटम ने अपने ही किसी एटम के साथ बॉन्ड बना रखी है तो उसका ऑक्सीडेशन नंबर क्या होगा? जीरो होगा। एटम ने अपने ही एटम के साथ बॉन्ड बना रखी है तो ऑक्सीडेशन नंबर जीरो होगा। ठीक है, तो हाइड्रोजन का जब अकेला पड़ा होगा तब तो क्या होगा? जीरो। बट मान लीजिए हाइड्रोजन ने किसी के साथ बॉन्ड बना रखी है, चाहे वो मेटल है या नॉन मेटल है, अगर मेटल के साथ बना रखी है तो उसमें ऑक्सीडेशन स्टेट हाइड्रोजन का माइनस वन होगा, नॉन मेटल के साथ बना रखी है तो प्लस वन होगा। सर एग्जाम्पल दे सकते हैं? बिल्कुल एग्जाम्पल दे सकते हैं। जैसे ये देखिए, पहले मेटल के साथ देना है तो ये रहा NaH, इसमें हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन नंबर कितना होगा, that is minus one. Sir calcium hydride, इसमें हाइड्रोजन का कितना होगा, माइनस वन। सर यहां पर दो हाइड्रोजन है तो भैया दोनों का माइनस टू हो जाएगा, बट जब ऊपर लिखा जाता है ना तो वो एक का ही लिखा जाता है, इसी कारण मैंने माइनस वन लिखा है। सर नॉन मेटल के साथ एग्जांपल दे दीजिए, ये रहा एच सी एल, इसमें हाइड्रोजन का क्या होगा, दैट इज प्लस वन होगा, ठीक है। ऑक्सीडेशन नंबर एल्कली मेटल्स का, जिनको ग्रुप वन के मेटल्स भी बोला जाता है, कंबाइंड स्टेट में देखो जब अकेले पड़े होंगे, Na अकेला पड़ा हुआ है तो क्या होगा, जीरो ही होगा, ठीक है। पोटेशियम अकेला पड़ा हुआ है तो वो तो जीरो, वो तो हर एक का जीरो ही होगा, बट जब कंबाइंड स्टेट में कितना होगा, that is plus one. For example NaCl में सोडियम का प्लस वन, KCl में सोडियम का प्लस वन, ठीक है। सिमिलरली सेकंड ग्रुप के अगर मेटल्स होंगे, beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium, ठीक है। सर इनको याद किया हुआ हमने, लीना की रब से फरियाद, इसको बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी, बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। उन सब में ऑक्सीडेशन नंबर क्या होगा कंबाइंड स्टेट में, दैट इज प्लस टू होगा, ठीक है। ये कंबाइंड स्टेट में बता रहा हूं मैं। नेक्स्ट, ऑक्सीडेशन नंबर किसी आयन का या चार्ज एटम का वही होता है जितना उसके ऊपर चार्ज होता है। यानी कि जैसे अगर कोई पूछ ले इसका ऑक्सीडेशन नंबर कितना है तो जितना इसके ऊपर चार्ज है दैट इज प्लस थ्री। कोई पूछ ले इसका ऑक्सीडेशन नंबर कितना है तो जितना इसके ऊपर चार्ज है that is minus two. But sir मान लो वो आयन कॉम्बिनेशन ऑफ एटम से बनी हो, यहां पर तो एक ही एटम था, या तो एल्यूमिनियम था या सल्फाइड था, कॉम्बिनेशन ऑफ एटम से बनी हो, जैसे ऐसे बनी हो सल्फेट आयन, तो ये माइनस टू किसका ऑक्सीडेशन नंबर होगा, एक सल्फर का और चार ऑक्सीजन का, एक सल्फर का और चार ऑक्सीजन का जब ऐड किया जाएगा तो उसका टोटल ऑक्सीडेशन नंबर कितना आएगा, दैट इज माइनस टू। सर एक और एग्जांपल, ये रहा नाइट्रेट आयन, एक नाइट्रोजन का और तीन ऑक्सीजन का जब ऑक्सीडेशन नंबर कंबाइन किया जाएगा तब आएगा दैट इज माइनस वन। जनरल में अगर बात करें तो ऑक्सीडेशन नंबर ऑक्सीजन एटम का माइनस टू होता है। जैसे एग्जांपल दीजिए सर, इसके, इसके एग्जांपल दीजिए, जैसे एच टू ओ में ऑक्सीजन का माइनस टू है, एच एन ओ थ्री में एक ऑक्सीजन का माइनस टू है, ठीक है। बट ऑक्सीजन अलग अलग ऑक्सीडेशन नंबर भी शो कर सकता है। Sir for example it can show minus one, minus half, zero, plus one, plus two. जब माइनस वन शो करता है तो उसको बोलते हैं हम लोग पर ऑक्साइड्स में ऑक्सीजन माइनस वन शो करता है। सर जब माइनस हाफ शो करता है उसे बोलते हैं हम सुपर ऑक्साइड्स। जीरो तो चलो पता ही है, वो मैं नहीं बताऊंगा, जब अकेला पड़ा होगा जीरो, ठीक है। ओ टू में ऑक्सीजन का जीरो होगा। प्लस वन।
का एग्जाम्पल है O two F two और प्लस टू का एग्जाम्पल है that is O F two. चलो इनमें तो कोई खास प्रॉब्लम है नहीं, ठीक है। एक और एग्जाम्पल भी है प्लस वन वाला, जो आप, अ, पी ब्लॉक में पढ़ते हैं ना कि जेनॉन का कंपाउंड बनाता है, वो कैसे पता चला था, जेनॉन की आयोनाइजेशन एनर्जी और ऑक्सीजन की आयोनाइजेशन एनर्जी सेम होती है। पहले एक कंपाउंड बनाया गया था, ऑक्सीजन का आयनिक कंपाउंड बनाया गया था, O two positive P T F six negative, है ना, वही वाला, वही वाला O two positive. Inorganic chemistry से भी आपको इसको रिलेट कर दिया हमने, ठीक है। इनमें ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है, आपको प्रॉब्लम इनमें आएगी कि सामने एक आपको एग्जाम्पल रख दिया जाएगा और आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये ऑक्साइड है, परऑक्साइड है कि सुपर ऑक्साइड है, है ना। यही प्रॉब्लम आएगी और कोई तो प्रॉब्लम आ नहीं सकती। इनका तो एग्जाम्पल सामने ही आपके, ठीक है, इनमें प्रॉब्लम आएगी। लाइक, लाइक मैंने ये रख दिया, हम्म, ये सी एस ओ टू, अब मुझे यही नहीं पता चल रहा कि इसमें ऑक्सीजन का माइनस टू रखना है ऑक्साइड वाला, माइनस वन रखना है परऑक्साइड वाला, या माइनस हाफ रखना है सुपर ऑक्साइड वाला, ये मुझे पता ही नहीं चल रहा है। तो इस प्रॉब्लम को मैं सॉल्व कर देता हूं। कैसे? एक रूल है ऑक्सीडेशन नंबर का ही, sum of all the oxidation numbers of all elements in a molecule is zero. कहने का मतलब है एक सीजियम का और दो ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन नंबर को ऐड करके इक्वल टू क्या आना है, जीरो आना है। क्या आना है? जीरो आना है, ठीक है। क्या मुझे इसी का ऑक्सीडेशन नंबर फाइंड आउट करना है? हाँ सर, माइनस टू आ गया तो ऑक्साइड, माइनस वन आ गया परऑक्साइड, माइनस हाफ आ गया तो हम सुपर ऑक्साइड बोल देंगे। इसका फाइंड आउट करना है, यस, इसको एक्स मान लो, तो दो ऑक्सीजन है तो कितना हो जाएगा सर, टू एक्स। सीजियम सर ये फर्स्ट ग्रुप का एलिमेंट है, फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट जब भी कंबाइंड स्टेट में होते हैं, अभी अभी पिछले पेज पे लिखा है, तो उसका प्लस वन होता है, एक सीजियम का प्लस वन हो गया इज इक्वल टू जीरो, तो टू एक्स कितना आ गया माइनस वन, एक्स कितना आ गया माइनस हाफ। तो सर ये सीजियम की ऑक्साइड नहीं है, परऑक्साइड नहीं है, ये सीजियम सुपर ऑक्साइड है, क्योंकि ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आया है दैट इज माइनस हाफ। सर एक एग्जांपल और करके दिखा दो। बिल्कुल बिल्कुल, ये रहा कैल्शियम ऑक्साइड, मुझे इसका फाइंड आउट करना है, एक्स रख लेता हूं, एक कैल्शियम सेकंड ग्रुप का होता है, कंबाइंड स्टेट में प्लस टू होगा इसका, एक्स प्लस टू जीरो आ गया, एक्स आ गया माइनस टू, तो सर ये कैल्शियम ऑक्साइड है, है ना, माइनस हाफ आ जाता सुपर ऑक्साइड हो जाता, माइनस वन आ जाता पर ऑक्साइड हो जाता, बट यहां पर क्या है दैट इज माइनस टू, तो ये ऑक्साइड है। सर एक और एग्जांपल, बिल्कुल H two O two, oxygen का फाइंड आउट करना है, दो ऑक्सीजन है तो टू एक्स रखूंगा, हाइड्रोजन यहां पर नॉन मेटल के साथ जुड़ा हुआ है, ऑक्सीजन नॉन मेटल होती है, तो दो हाइड्रोजन का प्लस टू हो जाएगा कंबाइंड स्टेट में, तो टू एक्स माइनस टू हो गया, एक्स माइनस वन हो गया। तो सर ये हाइड्रोजन की ऑक्साइड नहीं है, हाइड्रोजन की सुपर ऑक्साइड नहीं है, माइनस वन आया है तो ये है हाइड्रोजन की पर ऑक्साइड, है ना।
फिर एच टू ओ, फिर वही इसका एक्स रख लो, दो हाइड्रोजन का प्लस टू आ गया, x is equal to minus two आ गया। तो सर ये हाइड्रोजन के ऑक्साइड है, हाँ, जिसको हम वाटर भी बोल देते हैं। तो आप किसी का भी फाइंड आउट कर सकते हैं। एग्जाम्पल इसके hydrogen oxide, peroxide sorry, sodium peroxide, इसका एग्जाम्पल ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। मतलब एग्जाम्पल आपको याद नहीं कर रहे हैं, आप फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है sir. Next rule, oxidation number halogens का कंबाइंड स्टेट में कितना होता है, दैट इज माइनस वन। जैसे एच सी एल में कोई पूछ रहे कितना है इसका, माइनस वन, एन ए एफ में कोई पूछ रहे इसका कितना है, minus one, except inter halogen compounds, except inter halogen compound. Sir पहली बात, इंटर हेलोजन कंपाउंड क्या होते हैं? जब दो हेलोजन आपस में जुड़ के कोई कंपाउंड बनाते हैं। फॉर एग्जांपल इंटर हेलोजन कौन से हैं? C L F three, B R F five, I F seven, ये सारे इंटर हेलोजन कंपाउंड्स हैं। ठीक है। दूसरी बात सर, इंटर हेलोजन कंपाउंड में क्या होगा? वैसे नॉर्मली एच सी एल में तो पता चल गया सी एल का माइनस वन है, बट सी एल एफ थ्री में क्या होगा? ठीक है, जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है इंटर हेलोजन में, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव का माइनस वन, तो दूसरे का कैसे फाइंड आउट करोगे? एक्स रख के फाइंड आउट कर लोगे। जैसे सी एल एफ थ्री में से कौन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है? सर फ्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो उसका माइनस वन होगा। ठीक है, फ्लोरीन का एक्स रख के फाइंड आउट कर लेंगे, एक्स, एक फ्लोरीन का माइनस वन, तीन का minus three is equal to zero, तो एक्स कितना आ गया, plus three. Similarly I F seven में फ्लोरीन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो एक का माइनस वन, सात का माइनस सेवन, इसका एक्स रख के फाइंड आउट कर लेंगे, सर एक्स प्लस सेवन आ गया। सिमिलरली यहाँ पर भी फ्लोरीन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, उसका माइनस वन, एक्स, एक फ्लोरीन का माइनस वन, पाँच का माइनस फाइव, तो एक्स कितना आ जाएगा, प्लस फाइव आ जाएगा। ठीक है सर, ठीक है। ये लाइन मैं बता ही चुका हूं, sum of oxidation number of all atoms in a neutral molecule is equal to zero. ये क्या था ना, इनका ऑक्सीडेशन नंबर का सम करके जीरो आएगा, इनका ऑक्सीडेशन का नाम सम करके जीरो आएगा। बट अगर यही कोई चार्ज्ड मॉलिक्यूल होता है जिसे हम आयन बोलते हैं, तो वो चार्ज के बराबर आ जाता है। सर वो भी बताया था मैंने, ये रहा इसका ऑक्सीडेशन नंबर प्लस इन चारों का oxidation number is equal to कितना आएगा, माइनस टू। इसका ऑक्सीडेशन नंबर प्लस इन तीनों ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन नंबर को ऐड करके कितना आएगा, is equal to minus one. Next oxidation number, कुछ कंपाउंड जो कार्बन, फॉस्फोरस, सल्फर, क्रोमियम के होते हैं वो ऐसे कैलकुलेट किए जा सकते हैं। अगर ए की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बी से ज़्यादा है, अगर ए की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बी से ज़्यादा है, तो अगर इन दोनों ने सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड बना रखी है तो जो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है उस पर माइनस वन, लेस वाले पे प्लस वन। डबल बॉन्ड बना रखी है, जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा उस पर माइनस टू, क्योंकि दो बॉन्ड्स हैं, और इस पे प्लस टू। और अगर ट्रिपल बॉन्ड बना रखी है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा माइनस थ्री, इस पे कितना होगा, दैट इज प्लस थ्री। ठीक sir. Fractional oxidation number represent करता है एवरेज ऑक्सीडेशन स्टेट को। जैसे ये देखिए F E three O four, इसमें ऑक्सीजन का फाइंड आउट करेंगे थ्री एक्स, एक ऑक्सीजन का माइनस टू, चार का माइनस एट, तो एक्स कितना आ गया, that is eight by three. This is average oxidation number of Fe. Sir अगर हमें इंडिविजुअल निकालना है हर एक Fe का, वो भी करेंगे आज। नेक्स्ट कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स के लिए जो रूल है वो भी डिस्कस करते हैं एक दो मिनट में। अच्छा एक और बात करते हैं, last rule, in case of alloys and amalgam oxidation number metal का, ठीक है, वो चेंज नहीं होगा। सबसे पहली बात, अमलगम होता क्या है, जब कोई भी चीज मरकरी के साथ मिलकर एलॉय बनाती है उसको बोलते हैं हम अमलगम। अमलगम में जो मेटल है, मरकरी के अलावा जो दूसरा मेटल है, उसका ऑक्सीडेशन नंबर जीरो ही होगा। सर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल ये रहा, जैसे कहीं पे लिखा हुआ है सोडियम अमलगम, ठीक है, सोडियम अमलगम, इसमें सोडियम का ऑक्सीडेशन नंबर जीरो ही होगा। एक और एग्जांपल सर, मैग्नीशियम अमलगम, इसमें मैग्नीशियम का ऑक्सीडेशन नंबर जीरो ही होगा, ठीक है। कुछ कॉमन आयंस हैं जिनकी जरूरत पड़ेगी ऑक्सीडेशन नंबर कैलकुलेशन करने में, तो इसी कारण मैंने उनके सबके चार्ज लिखे हुए हैं ताकि आपको पता रहे और प्रॉब्लम ना हो। भाई कहीं पे लिखा हो नाइट्राइट आयन, ठीक है, तो आपको पता हो कि उसके ऊपर माइनस वन होता है टोटल मिला के, कहीं एन का आपको और ओ का आपको कैलकुलेट ना वरना करना पड़े। फॉस्फेट आयन है तो उसके ऊपर माइनस थ्री होता है, ठीक है, क-, फॉस-, एक फॉस्फोरस का और चार ऑक्सीजन का मिला के आपको कैलकुलेट ना करना पड़े, इसी कारण वो आपने लिखे हुए हैं, ठीक है। ये बात ऑलरेडी हो चुकी है, मैं बताता हूं कहां पे हुई है ये बात, ये रही, ये वाला पॉइंट। अगर ए की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बी से ज्यादा है तो कोवलेंट बॉन्ड में, सिंगल कोवलेंट बॉन्ड में मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव माइनस वन, लेस पे plus one, double covalent bond में मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पे माइनस टू, लेस पे plus two, plus two, more electronegative पे माइनस थ्री, ट्रिपल और लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव पे प्लस थ्री। ये वही है, वही है, वही है, ये वही लिखा हुआ है, ठीक है। सर कोऑर्डिनेट बॉन्ड के बारे में बताइए। यस, पहली बात, क्या कोऑर्डिनेट बॉन्ड का मतलब पता है आपको? यस सर, कोऑर्डिनेट बॉन्ड में जो बॉन्ड बनाने के लिए दो इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं, दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन एक ही एटम देता है, बट शेयर दोनों करते हैं। सर जैसे जैसे ये देखिए, बॉन्ड बनाने के लिए जो दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, दोनों के दोनों एक ही एटम देता है। जो देता है वो डोनर कहलाता है, जो लेता है वो एक्सेप्टर कहलाता है। सर ये लुईस बेस की तरह काम करेगा, बिल्कुल, और ये लुईस एसिड की तरह काम करेगा, बिल्कुल। आप ऐसा भी बोल सकते हैं, आप ऐसा भी बोल सकते हैं, अगर यही, आ, आप ऑर्गेनिक में बात करेंगे तो ये न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा और ये इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करेगा। तो कैसे भी बोल सकते हो यार, ठीक है, इनऑर्गेनिक हो, ऑर्गेनिक हो, फिजिकल हो, चीज वही है, नाम अलग अलग है। कोऑर्डिनेट बॉन्ड में क्या होगा, डोनर पे कितना ऑक्सीडेशन स्टेट आएगा due to this coordinate bond, acceptor पे कितना आएगा, उसके तीन अलग अलग केसेस है on, on the basis of electronegativity. क्या डोनर की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, या कम है या इक्वल है as compare to the electronegativity of acceptor. ये देखो, अगर डोनर लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो डोनर पे प्लस टू आएगा और एक्सेप्टर पे माइनस टू आएगा फॉर कोऑर्डिनेट बॉन्ड। जैसे ये देखिए, डोनर लेस है और एक्सेप्टर मोर है। आइए इसका स्ट्रक्चर बनाते हैं। एच टू एस ओ फोर का सल्फर और ऑक्सीजन के बीच में कोऑर्डिनेट बॉन्ड होती है और इस कोऑर्डिनेट बॉन्ड में जो डोनर है वो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, एक्सेप्टर है जो वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है। For each coordinate bond donor पे क्या आएगा, that is plus two, and acceptor पे क्या आएगा, माइनस टू। डोनर पे प्लस टू, एक्सेप्टर पे माइनस टू। इधर सर एक सिंपल कोवलेंट बॉन्ड बनी हुई है, उसमें मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पे माइनस वन आता है, लेस पे plus one. Single covalent bond more electronegative पे माइनस वन, इस पे प्लस वन। तो सल्फर पे टोटल कितना हो जाएगा, plus two plus two plus one plus one, sir plus six हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है। नहीं sir, H two S O four की स्ट्रक्चर तो ये होती है, हमने इनऑर्गेनिक में केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ा है, बात आपकी बिल्कुल सही है। एच टू एस ओ फोर की दोनों स्ट्रक्चर्स होती हैं, ये भी और ये भी, बट फिर भी कोई पूछे कि ज्यादा करेक्ट स्ट्रक्चर कौन सी है, तो ये वाली ज्यादा करेक्ट स्ट्रक्चर है। ठीक है, नेक्स्ट, अगर डोनर और एक्सेप्टर दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम हो तब भी डोनर पे प्लस टू आएगा, एक्सेप्टर पे माइनस टू आएगा। एग्जाम्पल आपके सामने हाइपो दे रखा है N A two S two O three, मैं उसकी स्ट्रक्चर बना के आपको दिखा रहा हूं। हालांकि ये कोवलेंट बॉन्ड नहीं है, आयनिक बॉन्ड है, बट ऐसे मैंने शो करने के लिए समझाया क्योंकि मेरा मकसद तो सिर्फ इसी बॉन्ड से है। क्या यहां पर डोनर और एक्सेप्टर दोनों सल्फर हैं, दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है, but for this coordinate bond donor पे प्लस टू आएगा, एक्सेप्टर पे माइनस टू। सर ये तो सिंगल कोवलेंट बॉन्ड है, तो more electronegative minus one plus one, double covalent bond minus two plus two, single covalent bond minus one plus one. Sulphur का यहां पर क्या हो जाएगा sir, plus two plus one plus two plus one, इस सल्फर का हो जाएगा प्लस सिक्स, इसका हो जाएगा माइनस टू। तो इंडिविजुअल अगर कोई पूछेगा N A two S two O three में सल्फर का कौन कौन सा ऑक्सीडेशन स्टेट होता है, एक प्लस सिक्स भी होता है, माइनस टू भी होता है, बट अगर कोई पूछ ले एवरेज क्या होगा, एवरेज ऑक्सीडेशन नंबर क्या होगा सल्फर का N A two S two O three में, तो क्या करेंगे, सबसे पहले पहले सल्फर का लिखेंगे लाइक प्लस सिक्स, फिर दूसरे का माइनस टू, दोनों को ऐड करेंगे और डिवाइड कर देंगे नंबर ऑफ सल्फर एटम से, दैट इज टू, फिर फोर डिवाइडेड बाय टू यानी कि टू आ जाएगा। यस, एवरेज बोला जाएगा तो टू होगा, बट इंडिविजुअल पूछा गया तो इसका प्लस सिक्स और इसका माइनस टू।
सर अगर उल्टा हो जाए, आपकी बार डोनर जो है वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव हो जाए और एक्सेप्टर मोर, अ, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव हो जाए, ऐसे केस में आप कोऑर्डिनेट बॉन्ड को कंसिडर ही नहीं करेंगे। आप ऐसा मान के चलेंगे कि वहां पर कोऑर्डिनेट बॉन्ड है ही नहीं, है ही नहीं। जैसे ये देखो एच एन सी के केस में यहां पर एन और सी के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होती है, दो तो सिंपल कोवलेंट बॉन्ड है, तीसरी वाली कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, ठीक है। अब जब आपको ऑक्सीडेशन नंबर कैलकुलेट करना है, आपको ऐसे एक्ट करना है कि यहां पर कोऑर्डिनेट बॉन्ड है ही नहीं। इसका ऑक्सीडेशन नंबर कैसे निकालोगे? इन दोनों में से ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ये माइनस वन प्लस वन, नाइट्रोजन और कार्बन में बस इन्हीं दो को देखेंगे, इसको देखेंगे ही नहीं, इग्नोर करेंगे इसको, है ना। तो इस पे लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव पे डबल बॉन्ड के कारण प्लस टू और मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पे माइनस टू। इसका टोटल कितना हो जाएगा? माइनस थ्री, इसका टोटल प्लस वन, इसका टोटल प्लस टू हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, कुछ ऐसे केसेस हैं जिनमें आपको स्ट्रक्चर बनानी ही पड़ेगी। विदाउट स्ट्रक्चर आकर अगर आप इन्हें करने की कोशिश करोगे तो आपका आंसर गलत आने के चांसेस ज्यादा रहेंगे। मैक्सिमम केसेस में ऐसा यूं इस कारण होगा, क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन और ऑक्सीजन ने आपस में परऑक्साइड बॉन्ड बना रखी होगी, ठीक है। तो वो कौन से केसेस हैं वो आपके सामने लिख रहा हूं मैं, और अगर पेपर में क्वेश्चन आएगा तो इन्हीं में से आएगा, ठीक है। सर इनकी स्ट्रक्चर बनानी कैसे सीखेंगे? वो आप इनऑर्गेनिक में सीखते ही हैं, लाइक H two S O five, इसको कैरोस एसिड भी बोलते हैं। आप चाहें तो यहां पर फिर वही दो कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी बना सकते हैं। आइए इनमें ऑक्सीडेशन नंबर निकालते हैं। डबल कोवलेंट बॉन्ड में मोर इलेक्ट्रॉन पे माइनस टू, लेस पे plus two. Double covalent bond में मोर पे माइनस टू, लेस पे plus two. Single covalent bond में मोर पे माइनस वन, लेस पे प्लस वन, इस पे माइनस वन, इस पे प्लस वन। तो सल्फर का कितना आएगा? That is plus two, plus one, plus one, plus one, sir plus six आ जाएगा। बिल्कुल सर आपको कैसे पता चला कि इसमें परऑक्साइड बॉन्ड है? जब भी ऑक्सीजन और ऑक्सीजन ने आपस में सिंगल बॉन्ड बना रखी होगी, ठीक है, तो उसे क्या बोलेंगे आप? Peroxide bond, peroxide, this is peroxide linkage. C R O five में भी ऐसा ही है, double covalent bond, single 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 single. ये वाला जो ऑक्सीजन है वो तो माइनस टू वाला होगा, और ये वाला आपको पता ही है कि सर परऑक्साइड लिंकेज है तो minus one, minus one, minus one, minus one, minus two है तो ये plus two, minus one, minus one, minus one, minus one, minus four हो गया, तो इन चारों पे प्लस फोर हो जाएगा। तो क्रोमियम का कितना हो जाएगा? प्लस सिक्स हो जाएगा। K three C R O eight में भी ऐसा ही है, आठ ऑक्सीजन है, आठों के आठों पर ऑक्साइड लिंकेज में है। इसको ओ नेगेटिव के पॉजिटिव लिखना चाहिए, बट मैंने ऐसे शो करने के लिए उसको कोवलेंट शो कर दिया ओ और के के बीच की बॉन्ड को।
Sir single covalent bond, single single single, हर एक में ये लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ये मोर है, तो हर एक पे minus one minus one minus, इन सब पे माइनस फाइव, तो इन पे क्या हो जाएगा plus one plus one plus one plus one, मैं पांच बार करूंगा तो प्लस फाइव आ जाएगा। ठीक, सी थ्री ओ टू में, ठीक है, <clears throat> जब भी जिसका भी आप फाइंड आउट कर रहे हैं ऑक्सीडेशन नंबर, अगर एक से ज्यादा एटम्स हैं, जैसे N A two S two O three में सल्फर के दो एटम्स थे, तो उनके दो टाइप के ऑक्सीडेशन नंबर हो सकते हैं, इंडिविजुअल भी एवरेज भी। इंडिविजुअल हमेशा स्ट्रक्चर से ही निकलेगा, जैसे सी थ्री ओ टू की स्ट्रक्चर ये होती है। इस कार्बन के बारे में बात करिए सर, इस वाले कार्बन ने चार बॉन्ड्स बना रखी हैं, चारों की चारों कार्बन के साथ ही बना रखी हैं। तो सर जब भी किसी एटम ने अपने ही एटम के साथ कोवलेंट बॉन्ड बनाई होती है, ऑक्सीडेशन नंबर जीरो होता है। इसके बारे में बात करेंगे, दो इधर दो इधर, इसके कारण तो जीरो होगा क्योंकि कार्बन है। यहां पर मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पे माइनस टू, लेस पे प्लस टू, यहां पर भी इसके कारण तो जीरो होगा, इधर डबल कोवलेंट बॉन्ड है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पे माइनस टू, इस पे प्लस टू होगा। तो इंडिविजुअल अगर ऑक्सीडेशन नंबर की बात कर रहे हो तो इसका प्लस टू है, इसका जीरो है, इसका प्लस टू है। बट अगर कोई बोले कि एवरेज ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है कार्बन का, तो पहले का प्लस टू, फिर प्लस जीरो, फिर प्लस टू डिवाइडेड बाय थ्री, यानी कि फोर बाय थ्री, यानी कि वन पॉइंट थ्री थ्री आ जाएगा। बिल्कुल सही sir. Similarly B R three O eight में यहां पर भी इंडिविजुअल भी होगा, एवरेज भी होगा, स्ट्रक्चर आपको पता होनी चाहिए। तो ये देखिए यहां पर बी आर ने जो सिंगल बॉन्ड ब्रोमीन के साथ बना रखी है उसके कारण जीरो, यहां पर मोर पे माइनस टू, लेस पे प्लस टू, मोर पे माइनस टू, लेस पे प्लस टू, मोर पे माइनस टू, लेस पे प्लस टू, तो इस ब्रोमीन का कितना हो जाएगा प्लस सिक्स। इसकी इधर भी जीरो, इधर भी जीरो, क्योंकि ब्रोमीन के साथ ही बॉन्ड बना रखी है, डबल कोवलेंट बॉन्ड में इधर minus two plus two, minus two plus two, इस बॉन्ड के कारण तो जीरो, इधर minus two plus two, minus two plus two, minus two plus two, individual plus six, individual plus six, individual plus six. But अगर कोई कोई पूछ ले कि एवरेज बताओ ऑक्सीडेशन नंबर ब्रोमीन का B R three E O eight में, तो पहले इंडिविजुअल सिक्स, फिर फोर, फिर सिक्स डिवाइडेड बाय थ्री, क्योंकि तीन ब्रोमीन है, सिक्सटीन बाय थ्री आ जाएगा। ठीक है sir. Similarly H two S two O eight के बारे में बात करें तो इसकी स्ट्रक्चर कुछ ऐसी होती है।
Sulphur more electronegative double है तो minus two plus two, single minus one plus one, double है minus two plus two, single है माइनस वन प्लस वन। तो इस सल्फर का कितना हो गया सर? प्लस सिक्स हो गया। यहाँ पर भी सेम आएगा, करके देख लीजिएगा, प्लस सिक्स। इंडिविजुअल इसका भी प्लस सिक्स है, इसका भी प्लस सिक्स है, एवरेज निकालोगे वो भी प्लस सिक्स ही आएगा। Next N A two S four O six, इसका नाम सोडियम टेट्राथायोनेट होता है। ये और ये सेम ही है स्ट्रक्चर में देखोगे, बस फर्क इतना है, यहां पर दो सल्फर कम है, यहां दो सल्फर ज्यादा है, यहां दो ऑक्सीजन कम है, यहां पर दो ऑक्सीजन ज्यादा है। तो सर कौन से दो ऑक्सीजन सल्फर की जगह आ जाएंगे? ये दोनों ऑक्सीजन की जगह सल्फर आ जाएगा, ये दोनों ऑक्सीजन की जगह जो बीच में परऑक्साइड बॉन्ड थी ना, वो पर सल्फाइड बॉन्ड बन जाएगी। यहां पर double covalent bond minus two plus two minus two plus two, single covalent bond minus one plus one. इसके कारण तो जीरो होगा क्योंकि सल्फर ने सल्फर के साथ बॉन्ड बना रखी है। तो इसका इंडिविजुअल कितना आ गया? प्लस फाइव। इस सल्फर ने दो ही बॉन्ड बना रखी हैं, दोनों ही सल्फर के साथ कोवलेंट बॉन्ड्स हैं तो जीरो होगा। सल्फर ने दो ही बॉन्ड बना रखी हैं सल्फर के साथ तो जीरो होगा। इसका भी फाइंड आउट करके देखेंगे, ऐसे ही आएगा प्लस फाइव। तो अगर आप इंडिविजुअल पूछेंगे तो इसका प्लस फाइव, इसका जीरो, इसका जीरो, इसका प्लस फाइव। बट अगर आप एवरेज पूछेंगे, एवरेज ऑक्सीडेशन नंबर सल्फर का क्या होगा? पहले का प्लस फाइव, फिर दूसरे का जीरो, तीसरे का जीरो, चौथे का plus five, divided by four, two point five आएगा। सेम नेक्स्ट है F E three O four, इसका एवरेज अभी थोड़ी देर पहले निकाला था हमने, एट बाई थ्री आया था। बट अगर कोई इंडिविजुअल पूछ ले तो आपको बताना पड़ेगा कि F E three O four एक मिक्स्ड ऑक्साइड है, ये दो अलग-अलग टाइप की ऑक्साइड से मिलके बना हुआ है। वो कौन सी दो ऑक्साइड्स हैं? एक तो FeO है और एक Fe2O3 है, FeO है और Fe2O3 है। यहां पर ये प्लस टू आएगा, एक्स रख के रख लेना, इसका प्लस थ्री। तो तीनों Fe में से दो ऐसे Fe हैं जिनका प्लस थ्री है, एक ऐसा है जिसका प्लस टू है। एच एन थ्री, इसको हाइड्राजोइक एसिड भी बोलते हैं। ये होती है इसकी स्ट्रक्चर। इसका तो जीरो ही आना है क्योंकि जितने भी बॉन्ड है नाइट्रोजन के साथ है, इसका भी जीरो आना है। इसका इन दो बॉन्ड के कारण जीरो, बट यहां पर सिंगल कोवलेंट बॉन्ड है, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव पे प्लस वन, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पे माइनस वन। तो ये आ गया इंडिविजुअल, इसका जीरो, इसका जीरो, इसका माइनस वन। बट अगर कोई पूछ ले एवरेज ऑक्सीडेशन स्टेट बताओ नाइट्रोजन का, यहाँ पे एक का माइनस वन, बाकी दो का zero divided by three, minus one by three आ जाएगा।
नेक्स्ट है ब्लीचिंग पाउडर, ठीक है, F E three O four पीछे हो गया है, मैं दोबारा इसको नहीं लिखूंगा। ब्लीचिंग पाउडर, ब्लीचिंग पाउडर में जो मेनली क्वेश्चन पूछा जाता है दैट इज इन दोनों क्लोरीन का पूछा जाता है कि ये जो दोनों क्लोरीन है इनका ऑक्सीडेशन नंबर कितना है, ये बताइए आप। एक तो कैल्शियम आयन से, एक क्लोराइड आयन से और एक ऑक्सीक्लोराइड आयन से। एक क्लोरीन का तो साफ नजर आ रहा है दैट इज माइनस वन, दूसरे क्लोरीन में क्या होगा, एक ऑक्सीजन का माइनस टू, इसका एक्स रख के फाइंड आउट करेंगे तो प्लस वन आएगा। क्या आएगा, प्लस वन। तो दोनों क्लोरीन का कितना हुआ, एक का माइनस वन, दूसरे का प्लस वन। हाँ, एवरेज अगर बोलोगे तो जीरो आएगा। नेक्स्ट, स्टॉक नोटेशन किसे बोलते हैं? कुछ नहीं है यार, यहां पर ऑक्सीडेशन स्टेट को बस रोमन न्यूमरल्स में लिखा जाता है, उसको क्या बोल देते हैं हम लोग, स्टॉक नोटेशन। लाइक के एम एन ओ फोर में एम एन का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फाइव आ रहा है तो उसको रोमन न्यूमरल में लिख देंगे तो वो क्या हो जाएगा, स्टॉक नोटेशन बोल देंगे उसे। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है या ऑक्सीडेंट क्या होता है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है, नाम से ही पता चल रहा है ये एजेंट है, यानी कि दूसरे को क्या करेगा, ये ऑक्सीडाइज करेगा और खुद क्या होगा, ये रिड्यूस होगा, ठीक है। सिमिलरली रिड्यूसिंग एजेंट या रिडक्टेंट कैसे बोलेंगे, रिड्यूसिंग का एजेंट है ये, ये दूसरे को क्या करेगा, रिड्यूस करेगा और खुद क्या होगा, ऑक्सीडाइज होगा। जिसका ऑक्सीडेशन हो रहा है वो रिड्यूसिंग एजेंट है, जिसका ऑक्सीडेशन हो रहा है वो रिड्यूसिंग एजेंट है, और जिसका रिडक्शन हो रहा है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। सर एग्जांपल ये रहा, H2 plus Cl2 gives you 2HCl। यहां पर ये जीरो में है, जीरो में है, ये प्लस वन और ये माइनस वन। यहां पर हाइड्रोजन का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, जिसका ऑक्सीडेशन हो रहा है वो रिड्यूसिंग एजेंट है, और जिसका रिडक्शन हो रहा है सर वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ठीक है जी। नेक्स्ट, अगर आपको कभी एसिडिक करेक्टर निकालना हो या बेसिक करेक्टर निकालना हो, strength of acid is directly proportional to the oxidation number. कुछ अगर आपको बोला जाए कि इन दोनों में से कौन ज्यादा एसिडिक है, कौन ज्यादा एसिडिक है, तो कैसे बताएंगे आप? दोनों का ऑक्सीडेशन नंबर निकालेंगे सल्फर का, यहां पर प्लस फोर आएगा, यहां प्लस सिक्स आएगा। जिसका ऑक्सीडेशन नंबर ज्यादा होगा वो ज्यादा एसिडिक होगा। ये सबके लिए एप्लीकेबल है, सबके लिए एप्लीकेबल है।
एक्सेप्ट फॉस्फोरस के ऑक्सी एसिड्स को छोड़ के, ठीक है। अगर इनमें से वही बेसिक कैरेक्टर पूछ लिया जाता तो हम लोग रिवर्स बोल देते। नेक्स्ट है इक्विवेलेंट मास कैसे निकालते हैं, किसी का भी मोलर मास रखेंगे, उसको डिवाइड कर देंगे एन फैक्टर से, क्या आ जाएगा इक्विवेलेंट मास। एन फैक्टर हर एक, हर एक चीजों का अलग अलग होता है, लाइक एसिड का एन फैक्टर क्या होगा, उसकी बेसिसिटी, बेस का एन फैक्टर क्या होगा, उसकी एसिडिटी, ठीक है। आयन का क्या होगा, उसका चार्ज, एलिमेंट का क्या होगा, वैलेंसी, आयनिक कंपाउंड का क्या होगा, टोटल चार्ज कैटायन का या एनायन का। तो अलग-अलग चीजों के लिए एन फैक्टर जो है वो क्या होता है, अलग-अलग होता है। अगर हम बात करें क्या redox reactions के टाइप कितने प्रकार के होते हैं, तो उनके बारे में हम लोग डिस्कस करने लगे हैं। सबसे पहला है that is combination reaction. Combination में क्या होगा, दो चीजें, दो या दो से ज्यादा चीजें आपस में कंबाइन करके एक सिंगल चीज बनाएँगी, उसे क्या बोलेंगे आप, combination reaction. Like A plus B gives you C, example ये रहा, ए प्लस बी ने मिलकर क्या बना लिया, सी, और वाकई यहाँ पर ऑक्सीडेशन भी हो रही है, रिडक्शन भी हो रही है। नेक्स्ट डीकम्पोजिशन रिएक्शन, ये कॉम्बिनेशन का रिवर्स होगा, यहाँ पर एक चीज टूट के या तो दो या दो से ज्यादा चीजें बनाएँगी, जैसे ये देखिए A B gives you A plus B, example ये रहा H C L gives you H two plus C L two, यहाँ पर हाइड्रोजन का रिडक्शन हो रहा है, क्लोरीन का ऑक्सीडेशन हो रहा है। नेक्स्ट इज डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, इसमें क्या होगा, एक एलिमेंट को कोई दूसरा एलिमेंट आके क्या कर देगा, that is replace कर देगा, है ना। होता है ना कभी-कभी एक रिलेशनशिप में बीएफ को बीएफ रिप्लेस कर देता है, बीएफ को बीएफ रिप्लेस कर देता है, ये कैसी बात है, अरे भाई बॉयफ्रेंड को बेस्ट फ्रेंड जो है वो रिप्लेस कर देता है, है ना, डिस्प्लेस कर देता है, बिल्कुल सर, है ना। ए बी सब कुछ सही चल रहा था, सी ने आके, ठीक है, ए को बाहर निकाल दिया, अब ये बी सी है और ठीक है ए का बेचारे का क्या हुआ है वो आपको पता है, ठीक है। सर एग्जांपल दीजिए इसमें, ये रहा H two S O four और ये रहा है जिंक। जिंक यहाँ से हाइड्रोजन को क्या कर देगा, डिस्प्लेस कर देगा, खुद तो जिंक सल्फेट बना लेगा, हाइड्रोजन का क्या हुआ है वो आपको पता है। टाइप्स ऑफ redox reactions में नेक्स्ट है डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन। सर डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन क्या होती है, जिसमें सेम सब्सटेंस का ऑक्सीडेशन भी होता है एज वेल एज रिडक्शन भी होता है। सर एग्जांपल, एग्जांपल ये रहा H two O two decompose होके बना रहा है H two O and that is O two gas. आप यहाँ पर एच टू ओ टू ये हाइड्रोजन परऑक्साइड है, ऑक्सीजन का माइनस वन होगा, यहाँ पर एक्स रख के फाइंड आउट करेंगे माइनस टू आएगा, ये तो चलो अकेला है तो जीरो होगा। देखिए तो हाइड्रोजन परऑक्साइड का रिडक्शन भी हो रहा है, हाइड्रोजन परऑक्साइड में ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन भी हो रहा है, ऑक्सीजन का रिडक्शन भी हो रहा है, ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन भी हो रहा है। तो हम क्या कहेंगे, एच टू ओ टू क्या शो कर रहा है, डिस्प्रपोर्शनेशन शो कर रहा है। सर अगर मैं इसका रिवर्स करके लिख देता, यानी कि रिएक्टेंट को प्रोडक्ट और प्रोडक्ट को रिएक्टेंट में लिख देता, two H two O plus one O two gives you two H two O two, तब क्या होगा, वो कहलाएगी कॉम प्रपोर्शनेशन रिएक्शन। क्या कहलाएगी, कॉम प्रपोर्शनेशन रिएक्शन। ये अभी अभी हमने किया है। ऑक्सीडेशन नंबर क्लोरीन का बताइए, सी ओ सी एल टू में एक का माइनस वन, दूसरे का plus one. Range of oxidation state, आपको कभी भी पी ब्लॉक एलिमेंट्स में रेंज ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी हो तो that is N minus eight से लेके एन तक होगी। फिर एन क्या है यहां पर, नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन, ठीक है। ग्रुप थर्टीन के एलिमेंट्स में आपको पता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, थ्री, तो थ्री माइनस एट कितना आ जाएगा, दैट इज माइनस फाइव से लेके थ्री तक। ये देखिए ग्रुप फोर्टीन वालों में वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, फोर, फोर माइनस एट कितना हो जाएगा, माइनस फोर से प्लस फोर तक। फिफ्टीन वाले फाइव माइनस एट माइनस थ्री से प्लस फाइव, सिक्सटीन वालों में सिक्स वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, सिक्स माइनस एट माइनस टू से प्लस सिक्स, सेवनटीन वालों में सेवन वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, सेवन माइनस एट माइनस वन से लेके प्लस सेवन तक। एटीन वालों में एट वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, एट माइनस एट जीरो से लेके प्लस एट तक। क्या ग्रुप एटीन वाले बनाते भी हैं बॉन्ड? बिल्कुल बनाते हैं, जेनॉन के कंपाउंड्स पढ़ते हैं आप लोग पी ब्लॉक में, और भी कईयों के हैं बट आप जेनॉन के ही पढ़ते हैं, ठीक है। Sir range of oxidation state का फायदा क्या होगा? अगर कोई भी एलिमेंट अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में है तो आपको पता है अगर वो अपने ऑलरेडी मैक्सिमम में है, जब भी कोई केमिकल रिएक्शन कराएगा अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट को इंक्रीज तो कर नहीं सकता क्योंकि ऑलरेडी मैक्सिमम में है, तो हमेशा अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट को क्या करेगा, डिक्रीज, यानी कि इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, यानी कि खुद क्या होगा, रिड्यूस। अगर खुद रिड्यूस होगा तो दूसरे को क्या करेगा सर, ऑक्सीडाइज करेगा। तो यानी कि जब भी कोई एलिमेंट मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में है तो वो कैसे एक्ट करेगा सर, वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करेगा। और मान लीजिए कोई भी एलिमेंट अपनी मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में, अब ये मत पूछना मैक्सिमम मिनिमम कैसे पता चलेगा, थर्टीन से एटीन तक का बता दिया।
सर वन टू का नहीं बताया आपने, अरे यार फर्स्ट ग्रुप वालों का मैक्सिमम प्लस वन होती है, सेकंड ग्रुप वालों की मैक्सिमम प्लस टू होती है, ठीक है। सर डी ब्लॉक वालों को नहीं बताया, उनकी वेरिएबल होती है, ठीक है। एलिमेंट अगर मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में है, खुद मिनिमम में है, तो उससे नीचे तो जा नहीं सकता, तो यानी कि हमेशा जो है अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट को इंक्रीज करेगा, खुद का ऑक्सीडेशन कराएगा, दूसरे को रिड्यूस करेगा, तो यानी कि कैसे काम करेगा वो, रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करेगा। और सर मान लीजिए कहीं वो इंटरमीडिएट ऑक्सीडेशन स्टेट में है, इंटरमीडिएट ऑक्सीडेशन स्टेट में ना मैक्सिमम में है और ना ही मिनिमम में है, तो वो act as both oxidising agent and reducing agent, दोनों की तरह काम करेगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह भी और रिड्यूसिंग एजेंट की तरह भी, ठीक है। तो ऐसे वो कह भी रहे हैं वो कालीन भैया, SO2 सल्फर की मिनिमम होती है माइनस टू, सिक्सटीन ग्रुप का है, मैक्सिमम होती है प्लस सिक्स, ठीक है, बट SO2 में प्लस फोर है, तो प्लस फोर है तो इंटरमीडिएट है, तो कभी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करेगा और कभी रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करेगा। हमें खुद को पता नहीं है कि हम ऑक्सीडेंट हैं या रिडक्टेंट हैं, भैया तुम दोनों ही हो, है ना। जब किसी ऐसे के साथ रिएक्ट करोगे जिसको ऑक्सीडाइज कराया जा सकता है तो खुद रिड्यूसिंग एजेंट की, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करोगे, और किसी ऐसे के साथ रिएक्ट करा रहे हो जिसको रिड्यूस कराया जा सकता है तब ऑब्वियसली रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करोगे। N factor calculation, sir N factor calculation chemical reactions में हमें जरूरी ही क्यों है? क्यों? क्योंकि ये REDOx REACTION को बैलेंस करने में बहुत ज्यादा काम आएगा। तो कुछ केसेस सीखते हैं। सबसे पहला केस है एन फैक्टर कैलकुलेशन का, जिसमें रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बना है, एक एलिमेंट का ए का ऑक्सीडेशन नंबर चेंज हुआ है, दूसरे का चेंज नहीं हुआ है। एक का चेंज हुआ है, दूसरे का चेंज नहीं हुआ है। तो एन फैक्टर कैसे कैलकुलेट करेंगे? जिसका ऑक्सीडेशन नंबर चेंज हुआ है उसके एक मॉलिक्यूल में कितने एटम्स हैं? सर एक्स मॉड पहले वाला ऑक्सीडेशन नंबर माइनस बाद वाला ऑक्सीडेशन नंबर, ठीक है सर। सर एग्जांपल ये देखिए, C R two O seven two negative ये बना है C R two O three, यहां पर ऑक्सीडेशन नंबर इसका प्लस सिक्स है, यहां पर प्लस थ्री है, ऑक्सीजन का चेंज नहीं हुआ, यहां पर भी माइनस टू है, यहां पर माइनस टू है, यही वाला केस है। तो एन फैक्टर कैसे निकालेंगे? जिसका ऑक्सीडेशन नंबर चेंज हुआ है उसके एक मॉलिक्यूल में कितने एटम्स हैं? दो, मॉड पहले वाला ऑक्सीडेशन नंबर माइनस बाद वाला।
सेकंड केस जिसमें एक ही मॉलिक्यूल के अंदर कई सारे एटम्स का या तो ऑक्सीडेशन हुआ है या रिडक्शन हुआ है, या तो सबका क्या हुआ है, या तो सबका ऑक्सीडेशन हुआ है या रिडक्शन हुआ है। सर जैसे एग्जांपल ये देखिए, A Z A X B Y से बना A Z C W B M और ये क्या बन गया साथ में कोई डी पी, पी नहीं रखूंगा कोई और रख देता हूँ, ई रख देता हूँ। यहां पर इसका plus P plus Q R plus S. तो केस क्या है, जब दोनों A and B are oxidised, या तो दोनों का ऑक्सीडेशन हुआ है या दोनों का रिडक्शन हुआ है। ऐसा नहीं है कि ए का ऑक्सीडेशन हो गया और बी का रिडक्शन हो गया, या तो दोनों का ऑक्सीडेशन हुआ है या दोनों का ऑक्सीडेशन या दोनों का रिडक्शन हुआ है। सर ऐसे इस केस में एन फैक्टर कैसे निकालेंगे, दोनों का एन फैक्टर निकालेंगे और उसको ऐड कर देंगे। ठीक है सर, ए का कैसे निकालेंगे, ए के कितने एटम्स हैं यहाँ पर, एक्स मॉड पहले वाला ऑक्सीडेशन नंबर माइनस बाद वाला प्लस बी के कितने एटम्स हैं यहाँ पे, वाई मॉड पहले वाला ऑक्सीडेशन नंबर माइनस बाद वाला, ये एस है, एस। सर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल ये रहा, F E C two O four से बना है एफ ई थ्री पॉजिटिव और C O two plus two plus three, F E N factor. F E के कितने एटम्स हैं यहाँ पे, वन मॉड पहले वाला ऑक्सीडेशन नंबर माइनस बाद वाला प्लस कार्बन के कितने एटम्स हैं यहाँ पर, दो मॉड पहले वाला ऑक्सीडेशन नंबर माइनस बाद वाला। सर आपने ऑक्सीजन नहीं रखा, अरे ऑक्सीजन इधर भी माइनस टू है, इधर भी माइनस टू है, चेंज हुआ ही नहीं। नहीं सर, अगर मान लो ए का ऑक्सीडेशन हुआ होता, बी का रिडक्शन किया हुआ होता, तब कैसे करते एन फैक्टर कैलकुलेशन, तब ए का निकालते, बी का निकालते और दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देते। जैसे यहां पर दोनों को क्या किया था हमने, ऐड किया था, वैसे ही वहां पर दोनों को क्या कर देंगे हम लोग, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। B plus B R one of them is oxidized and other is reduced. A का ऑक्सीडेशन हुआ है या बी का रिडक्शन और एंड बी का रिडक्शन हुआ है या बी का ऑक्सीडेशन हुआ है और ए का रिडक्शन हुआ है, दोनों में से कोई सा भी हो सकता है। तो कैसे करेंगे? पहले ए का निकालेंगे एक्स और में पहला ऑक्सीडेशन नंबर माइनस बाद वाला, फिर बी का निकालेंगे एटम्स वाई मॉड पहले वाला oxidation number P minus R आना था, और यहाँ पर पहले वाला माइनस बाद वाला। मेक श्योर कि ये जीरो नहीं आना चाहिए, ये जीरो नहीं आना चाहिए। नहीं सर अगर जीरो आ गया तो बेटा फिर इक्विवेलेंट मास इनफाइनाइट नहीं हो जाएगा। और क्या इक्विवेलेंट मास कभी इनफाइनाइट हो सकता है? सर कभी भी नहीं हो सकता, क्योंकि इक्विवेलेंट मास होता है molar mass divided by N factor. अगर एन फैक्टर की जगह जीरो रख दिया तो इक्विवेलेंट मास इनफाइनाइट हो जाएगा, वो कभी भी हो नहीं सकता। तो सर जीरो के केस में क्या करेंगे? अगर जीरो आया तो एन फैक्टर टोटल, तो एन फैक्टर टोटल किसके बराबर होगा? या तो एन फैक्टर ऑक्सीडेशन वाले का या एन फैक्टर रिडक्शन वाले का। पर दोनों में से किसका रखना? अरे दोनों इक्वल ही तो होंगे, तभी तो जीरो आया होगा। ये नाइन है, ये नाइन है, तभी तो जीरो आया होगा ना। ऑक्सीडेशन वाले का भी नाइन है, रिडक्शन वाले का भी नाइन है, तभी तो जीरो आया होगा। तो एन फैक्टर टोटल आंसर नाइन होगा, ठीक है। सिर्फ मान लीजिए यहां पर दो का ऑक्सीडेशन हुआ होता, एक का रिडक्शन हुआ होता, तब क्या करते? तो पहले ऑक्सीडेशन वाले का टोटल निकालते। कैसे निकालते? ठीक, रिडक्शन वाले का टोटल निकालते, ठीक, फिर ऑक्सीडेशन में से रिडक्शन वाले का माइनस कर देते। मान लो ऑक्सीडेशन वाले का दो का मिला के आया ट्वेल्व और रिडक्शन वाले का आया थ्री, तो ट्वेल्व माइनस थ्री कितना आ जाता? थ्री आ जाता और नाइन आ जाता, ठीक है। नहीं सर थ्री माइनस ट्वेल्व होता तो ठीक है, तो भाई आंसर नेगेटिव में नहीं रखना, तब भी आंसर आपको नाइन ही रखना है। थ्री माइनस ट्वेल्व करेंगे तो माइनस नाइन नहीं बोलना, एन फैक्टर कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता। सर ये जीरो वाला एग्जांपल करके दिखा दोगे? बिल्कुल करके दिखा देंगे। ये देखिए K C L O three heat करते हैं इसे तो बनता है के सी एल और ओ टू। इसमें के का प्लस वन है, क्लोरीन का प्लस फाइव है, ऑक्सीजन का माइनस टू है, के का प्लस वन, सी एल का माइनस वन, इसका जीरो। क्या सी एल का साफ नजर आ रहा है कि आपको रिडक्शन हो गया है? यस। क्या साफ नजर आ रहा है कि ऑक्सीडेशन हो गया है? यस। तो एन फैक्टर कैसे निकालेंगे? N factor oxidation minus N factor reduction, ठीक है। ऑक्सीडेशन वाले का कैसे करेंगे? पहले थ्री मॉड पहले वाला ऑक्सीडेशन नंबर माइनस बाद वाला, माइनस सी एल वाले का एक एटम्स है, पहले वाला ऑक्सीडेशन नंबर माइनस बाद वाला ऑक्सीडेशन नंबर। सर आंसर ये भी सिक्स है, ये भी सिक्स है, सर ये दोनों तो सेम आ रहे हैं। So in that case, in that case N factor total कितना आ जाएगा? दैट इज सिक्स आ जाएगा। अगर एक एट होता दूसरा सिक्स होता, एट माइनस सिक्स, तब टू रख देते, बट अगर दोनों सेम आ रहे हैं तब एन फैक्टर या तो ये वाला होगा या ये वाला, दोनों सेम ही है, सिक्स रख दिया मैंने।
नेक्स्ट इज डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन के लिए एन फैक्टर कैसे कैलकुलेट करेंगे? एन फैक्टर टोटल जिसका डिस्प्रपोर्शनेशन हुआ है, N factor oxidation into N factor reduction divided by N factor oxidation plus N factor reduction. जैसे एच टू ओ टू का हीट करते हैं तो एच टू ओ और ओ टू बनता है, फिर इसमें डिस्प्रपोर्शनेशन होता है, ऑक्सीजन का रिडक्शन भी हो रहा है और ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन भी हो रहा है। तो कैसे निकालेंगे इसका एन फैक्टर टोटल कैसे निकालेंगे? पहले एन फैक्टर ऑक्सीडेशन का निकाल लेता हूं, रिडक्शन का निकाल लेता हूं, दोनों को ऊपर मल्टीप्लाई करूंगा, नीचे ऐड कर दूंगा। ऑक्सीडेशन के केस में ऑक्सीजन कितने एटम है? दो, मॉड पहले वाला ऑक्सीडेशन नंबर माइनस बाद वाला, तो टू आ गया। यहां पर भी दो, मॉड पहले वाला ऑक्सीडेशन नंबर माइनस बाद वाला ऑक्सीडेशन नंबर, बाद वाला माइनस टू है, फिर ये भी दो आ गया। एन फैक्टर टोटल कितना हो जाएगा? Two into two divided by two plus two comes out to भी कितना आ जाएगा? वन आ जाएगा। अब करेंगे हम balancing of redox reaction. When you see someone balancing a redox in his mind, is it possible to learn this power? Yes, even Ananya Pandey can learn this if she will put a focus for next five minutes only. ठीक है, तो आइए करते हैं किसी भी REDOX REACTION को बैलेंस कैसे करते हैं, मैं आपको बताता चलता हूं। सबसे पहले कोई भी REDOx REACTION लिखी हुई है, ऐसे ही ये लिखी हुई है, ठीक है। सर कैसे करेंगे? सबसे पहले तो सबका ऑक्सीडेशन नंबर कैलकुलेट कर लीजिए। सर वो करना आता है, एक्स रख के कर लेंगे, इसका प्लस सेवन, इसका माइनस टू, इसका प्लस थ्री, माइनस टू, तो प्लस वन ही है, प्लस वन ही है, plus five, minus two, plus one, minus two. तो क्या हमने पहला स्टेप कर लिया, ठीक है, फाइंड कर लिया किसका ऑक्सीडेशन हुआ है एंड किसका रिडक्शन हुआ। हाँ कर लिया सर, ये देखो मैंगनीज प्लस सेवन से प्लस टू में जा रहा है, रिडक्शन हुआ है। नाइट्राइट आयन में नाइट्रोजन प्लस थ्री से प्लस फाइव में जा रहा है, ऑक्सीडेशन हुआ है, ठीक है। जो एन फैक्टर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का है वो मोल्स हैं मोल्स हैं रिड्यूसिंग एजेंट के, एंड जो एन फैक्टर रिड्यूसिंग एजेंट का है वो मोल्स हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के। आइए, क्या आपको पता है ये इसका रिडक्शन हुआ है, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, इसका ऑक्सीडेशन हुआ है, ये रिड्यूसिंग एजेंट है। तो इसके मोल्स एन फैक्टर कैसे निकालूंगा? Number of moles, number of atoms M N के यहाँ पे वन मॉड पहले वाला ऑक्सीडेशन नंबर माइनस बाद वाला, सर फाइव आएगा। सिमिलरली फैक्टर यहाँ पर नाइट्रोजन के कितने एटम्स हैं? वन मॉड पहले वाला ऑक्सीडेशन नंबर माइनस बाद वाला टू। जो रिड्यूसिंग एजेंट का एन फैक्टर है वो इसके मोल्स हैं, यानी कि टू लगा दो यहाँ पे। जो इसके एन फैक्टर है फाइव वो इसके मोल्स है, ठीक है। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का एन फैक्टर वो रिड्यूसिंग एजेंट के मोल्स है, ठीक है सर। सर नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे? Balance all atoms except hydrogen and oxygen. Hydrogen और ऑक्सीजन को छोड़ के बाकी सबको बैलेंस कर दीजिए। एम एन यहाँ पर दो है, यहाँ पर एक है, लो सर इधर भी टू से मल्टीप्लाई कर दो, बैलेंस हो गया। नाइट्रोजन यहाँ पर फाइव है, यहाँ पर एक है, सर ये भी बैलेंस हो गया। ऑक्सीजन और नाइट्रोजन को छोड़, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को छोड़ के बाकी सब बैलेंस हो गए हैं, ठीक है। Sir fourth step, balance oxygen by adding H two O to side deficient. जिधर भी ऑक्सीजन कम है उधर एच टू ओ डाल दीजिए। इधर कितने ऑक्सीजन है? टू फोर ज़ा एट और टेन, एटीन ऑक्सीजन एटम। यहां पर फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और वन, सिक्सटीन ऑक्सीजन एटम्स है। किधर ऑक्सीजन कम है? सर राइट हैंड साइड पे कम है। कितने कम है? दैट इज दो कम है, तो बस इधर टू एच टू ओ डाल दो, ठीक है सर। एक एच टू ओ पहले था, आपने दो और डाले तो ये थ्री हो जाएगा, ठीक है। And the last step, hydrogen balance करना है। अगर मीडियम एसिडिक है तो add H positive ion to deficient side. जिधर भी हाइड्रोजन कम है उधर एच पॉजिटिव आयन डाल दो। नहीं सर मीडियम बेसिक है, न्यूट्रल में भी यही करना है, एसिडिक वाला। Add H two O to deficient side and equal number of OH negative ion to opposite side, opposite side.
जिधर हाइड्रोजन कम है उधर डालेंगे आप H positive ion acidic medium में, या आप ये भी कह सकते हैं दैट इज न्यूट्रल मीडियम में। बेसिक मीडियम में क्या होगा, जिधर हाइड्रोजन कम है उधर एच टू ओ डालो, मान लो फोर एच टू ओ डाले हैं तो ऑपोजिट साइड में फोर ओ एच नेगेटिव आयन डाल देना। ठीक है सर, आप ऑक्सीजन तक कर चुके थे सर, यहां पर H पॉजिटिव आयन की प्रेजेंस से पता ही चल रहा है कि ये मीडियम क्या है, एसिडिक। तो जिधर हाइड्रोजन कम है उधर क्या डाल देंगे, H पॉजिटिव आयन। इधर हाइड्रोजन कितने हैं, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं सर एक, यहाँ हाइड्रोजन कितने हैं सर छह, इधर हाइड्रोजन कम है सर, इधर कम है, कितने कम है सर पांच, तो इधर क्या डाल देंगे फाइव एच पॉजिटिव। सर एक एच पॉजिटिव पहले था, फाइव और डाले, कितने हो गए सिक्स, हो गई बैलेंस। ठीक है, बट सर क्या इसको थ्योरेटिकली सब कुछ आप अपने माइंड में कर सकते हो? बिल्कुल, ये तो मैंने एक एक स्टेप करके दिखा दिया। अब ये देखो इसको कैसे कर सकते हैं। आइए सबसे पहला स्टेप, सबका ऑक्सीडेशन नंबर निकाल लो, जिससे ये पता चल जाए कि किसका ऑक्सीडेशन हुआ है और किसका रिडक्शन हुआ है। सर इसका रिडक्शन हुआ है प्लस सिक्स से प्लस थ्री गया, इसका ऑक्सीडेशन हुआ है प्लस सिक्स से प्लस टू से प्लस थ्री गया। तो जो इसका एन फैक्टर आएगा वो इसके मोल्स होंगे, जो इसका एन फैक्टर आएगा वो इसके मोल्स होंगे। निकालो N factor, two mod six minus three, sir six आ गया। एन फैक्टर निकालो, one mod two minus three, sir one आ गया। जो इसका एन फैक्टर है वो इसके मोल्स है, जो इसका एन फैक्टर है वो इसके मोल्स है। Balance all atoms except hydrogen and oxygen. इधर एक क्रोमियम है, दो लगा दूंगा, दो क्रोमियम हो गए, छह एफ ई है, ये छह लगा, हो गए बैलेंस। सर ऑक्सीजन कैसे बैलेंस करेंगे, एच टू ओ डालने हैं। इधर कितने ऑक्सीजन है सेवन, इधर कितने हैं वन, तो इधर सिक्स एच टू ओ डाल दो। पहले वन एच टू ओ था, सिक्स और डाले, सेवन एच टू ओ हो गया। सर हाइड्रोजन कैसे बैलेंस करेंगे, इधर फोर्टीन हाइड्रोजन है, इधर एक है, मीडियम एसिडिक है, तो इधर थर्टीन एच पॉजिटिव आयन डाल दो। वन पहले था, ये फोर्टीन हो गए। बहुत बढ़िया सर। सर आप जितने भी क्वेश्चन करा रहे हो वो सारे के सारे आप एसिडिक मीडियम के करा रहे हो। पिछला भी एसिडिक का कराया, इसका भी, ये भी एसिडिक का कराया, कोई बेसिक का ही करा दो। सर एक मिनट रुक जाओ, रुक जाओ सर, डिस्प्रपोर्शनेशन का करा दो। भाई डिस्प्रपोर्शनेशन का करा देते हैं और बेसिक मीडियम का ही करा देते हैं, है ना, दोनों प्रॉब्लम तुम्हारी खत्म हो जाएगी। बस एक बात याद रखना, डिस्प्रपोर्शनेशन में जिसका डिस्प्रपोर्शनेशन हो रहा है उसको दो बार लिख लेना, दो बार लिख लेना। एक बार उसको ऑक्सीडेशन वाले के लिए बैलेंस करेंगे, एक बार उसको रिडक्शन के लिए बैलेंस करेंगे। सर एग्जांपल ये देखिए, आइए एग्जांपल ही हम वो ले रहे हैं जिसके अंदर डिस्प्रपोर्शनेशन भी हो रही है एज वेल एज ये रिएक्शन बेसिक मीडियम में भी है। ठीक है।
क्या बोला मैंने? जब भी डिस्प्रोपोर्शनेशन का केस आ जाएगा, जिसका डिस्प्रोपोर्शनेशन हो जाएगा बस उसको दो बार लिख लेना, उसको दो बार लिख लेना, बाकी सारे स्टेप क्या रहेंगे? सेम रहेंगे। सर करके दिखाइए। बिल्कुल। क्या यह जीरो से माइनस वन में जा रहा है और प्लस फाइव में, क्या क्लोरीन का रिडक्शन भी हो रहा है, क्लोरीन का ऑक्सीडेशन भी हो रहा है? तो बस फिर जिसका डिस्प्रोपोर्शनेशन हो रहा है उसको दो बार लिख लेना, बाकी सब कुछ आराम से हम वैसे ही करेंगे जैसे बाकियों के लिए किया। पता नहीं इतना हवा क्यों बना रखा है बैलेंसिंग ऑफ redox reaction को, छोटी छोटी चीजें हैं यार, ठीक है। जो इसका एन फैक्टर होगा वो इसके मोल्स होंगे, जो इसका एन फैक्टर होगा वो इसके मोल्स होंगे। निकालो एन फैक्टर इसका, दो एटम्स हैं, जीरो से माइनस वन में जा रहा है सर दो आएगा। इसका एन फैक्टर निकालो, दो, जीरो से ये प्लस फाइव में जा, दस आया। जो इसका एन फैक्टर है वो इसके मोल्स हैं, जो इसका एन फैक्टर है वो इसके मोल्स हैं। Balance all atoms except hydrogen and oxygen. यहाँ पर क्लोरीन के ट्वेंटी एटम्स हैं तो ये ट्वेंटी हो जाएंगे क्योंकि हमने इसको इसके साथ कंपेयर किया। यहाँ पर क्लोरीन के चार एटम्स हैं तो ये चार हो जाएंगे। लीजिए सर, सारे एटम्स बैलेंस हो गए ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को छोड़ के। ऑक्सीजन कैसे बैलेंस करेंगे? जिधर ऑक्सीजन कम है उधर एच टू ओ डाल दो। इधर ऑक्सीजन कितने हैं? फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और वन थर्टीन। और इधर ऑक्सीजन कितने हैं? एक, तो इधर ट्वेल्व कम है तो इधर ट्वेल्व एच टू ओ डाल दो, डाल दिए। जिधर हाइड्रोजन कम है उधर डालेंगे एच टू ओ, ऑपोजिट साइड में उतने ही ओ एच नेगेटिव आयन। यहां पर हाइड्रोजन कितने हैं? ट्वेंटी फोर और वन, ट्वेंटी फाइव हाइड्रोजन है। यहां पर हाइड्रोजन कितने हैं? सिर्फ और सिर्फ दो। सर इधर हाइड्रोजन कम है तो कितने कम है? ट्वेंटी थ्री, तो इधर डालूंगा ट्वेंटी थ्री एच टू ओ। Sir पहले ही वन एच टू ओ था, ट्वेंटी थ्री आपने डाले तो ये ट्वेंटी फोर एच टू हो जाएंगे। और ऑपोजिट साइड में उतने ही ओ एच नेगेटिव आयन, उधर ट्वेंटी थ्री एच टू ओ डाले थे, इधर डालूंगा twenty three O H negative ion. एक ओ एच नेगेटिव आयन पहले था, ट्वेंटी थ्री आपने डाले तो ट्वेंटी फोर हो जाएंगे। अब देखो जरा, इधर ट्वेल्व एच टू ओ, उधर ट्वेंटी फोर एच टू ओ, क्या वो कैंसल आउट हो गए? क्या वो कैंसल आउट हो के सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्व एच टू ओ बच जाएंगे उधर? बिल्कुल सही। लो जी बैलेंस हो गया। बट बैलेंस करते टाइम एक और बात का ख्याल रखते हैं आप, ठीक है। पहले तो कि <clears throat> इन दोनों को ऐड करके लिखूंगा, सर सीधा ही लिख दो ना, ट्वेल्व सी एल टू, बिल्कुल सही बात। बैलेंस करते टाइम एक और बात का ख्याल रखते हैं आप कि ये जो इंटीजर्स हैं, अगर ये वन के अलावा किसी और टेबल में जा सकते हैं, मैक्सिमम बड़े टेबल में जा सकते हैं तो डाल दो। सर फोर के टेबल में ये थ्री पे जाएगा, ये सिक्स पे जाएगा, ये फाइव पे जाएगा, ये वन पे जाएगा और ये थ्री पे जाएगा। तो बस इनको फिर फोर से डिवाइड कर दो, क्या बन गया, three C L two six O H negative gives you five C L negative, one C L O three negative और थ्री एच टू ओ। लो भाई हो गया बैलेंस। मजा आया भाई, हैं? मेरे ख्याल से अब आपको फीलिंग आ रही होगी बिल्कुल अनन्या पांडे वाली, है ना, कि बैलेंसिंग भी हमने सीख ली है कि हाँ सर मैंने बहुत स्ट्रगल किया है ना, स्ट्रगल किया नहीं है, स्ट्रगल फील जरूर हो रहा होगा आपको बैलेंसिंग सीखने के बाद। नेक्स्ट बात करते हैं हम टाइट्रेशंस के बारे में। टाइट्रेशन कुछ भी नहीं है यार, एक केमिकल रिएक्शन होती है, बस इसमें फर्क क्या है, एक चीज ब्यूरेट में होती है और एक चीज बीकर में या कॉनिकल फ्लास्क में होती है। जैसे ये इनमें से जनरली एक चीज ऑक्सीडेंट की तरह काम करती है, यानी कि इसका रिडक्शन होगा, और एक रिडक्टेंट की तरह काम करती है। कोई भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है, ये ऑक्सीडेंट, ये रिडक्टेंट, ये रिडक्टेंट, ये ऑक्सीडेंट, कोई भी हो सकता है, ठीक है। और आप जैसे ही इस नॉब को खोलेंगे ये दोनों आपस में रिएक्ट करते जाएंगे। जब एंड पॉइंट आ जाएगा, ठीक है, जो हमें जनरली कैसे पता चलता है, इसका कलर चेंज हो जाता है with the help of an indicator. तब इस नॉब को आप क्या कर देंगे, बंद कर देंगे, ठीक है। इनको बोलते हैं आप टाइट्रेशन। टाइट्रेशन में हमें पढ़ना है रेडॉक्स टाइट्रेशन। रेडॉक्स टाइट्रेशन में क्या होगा, दोनों में से एक चीज का ऑक्सीडेशन होगा, एक चीज का रिडक्शन होगा। रेडॉक्स टाइट्रेशन में हमें सबसे पहले पढ़ना है that is potassium dichromate titration. Potassium dichromate एक बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है एसिडिक मीडियम में। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का मतलब है दूसरों को ये क्या करता है, ऑक्सीडाइज, और खुद क्या होता है, ये रिड्यूस। ये देखो रिड्यूस हो भी रहा है, प्लस सिक्स से प्लस थ्री में जा रहा है, आप देख रहे हैं इसका एन फैक्टर सिक्स आएगा, निकाल सकते हैं, और इंडिकेटर हम ये यूज करेंगे। सर खुद तो रिड्यूस हो रहा है, दूसरे को ऑक्सीडाइज कर रहा है, सर ये किन को ऑक्सीडाइज कर, कर, कर रहा है, ठीक है, बहुतों को कर सकता है, मैं कुछ का नाम लिखवा रहा हूं आपको, दैट इज सिर्फ एक वर्ड, दैट इज फ्यूजन। बस इसको याद रखेंगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि जब भी पोटेशियम डाइक्रोमेट का टाइट्रेशन कराया जाएगा तो प्रोडक्ट कैसे लिखना है। एफ का मतलब है ये फेरस को फेरिक में कन्वर्ट कर देता है, जो कैपिटल लेटर्स में लिखे उन्हीं का मतलब है, स्मॉल लेटर वाले का कोई मतलब नहीं है। सल्फाइट को सल्फेट में कन्वर्ट कर देता है, स्टैनस को टैनिक में कन्वर्ट कर देता है, सल्फाइट को, सल्फाइट तो हो गया, H2S को सल्फर में कन्वर्ट कर देता है, SO2 को सल्फेट में कन्वर्ट कर देता है, पोटेशियम डाइक्रोमेट, आयोडाइड को आयोडीन में कन्वर्ट कर देता है एसिडिक मीडियम में, याद रखना। ओ का मतलब है ऑक्सालेट आयन को, दिस इज ऑक्सालेट, वो CO2 में कन्वर्ट कर देता है। नाइट्राइट को नाइट्रेट में कन्वर्ट कर देता है। और अब चाहो तो इनके एन फैक्टर आप निकाल सकते हो, वो सिखा दिया मैंने, बट फिर भी अगर कोई बोले कि यहीं पे लिख दो सबके एन फैक्टर भी, one two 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 one two two, ये है सबके एन फैक्टर भी, ठीक है। अब आप पोटेशियम डाइक्रोमेट का इनमें से किसी के साथ भी रिएक्शन कराइए, आप प्रोडक्ट लिख सकते हैं। पोटेशियम डाइक्रोमेट एसिडिक मीडियम में फेरस के साथ रिएक्ट कर रहा है, बताओ क्या बनाएगा? ये फेरस को फेरिक में कन्वर्ट कर देता है। सर खुद किस में कन्वर्ट होगा? हमेशा सी आर थ्री पॉजिटिव और वाटर। नहीं सर, फ्यूजन में ये आयोडाइड के साथ रिएक्ट कर गया, आयोडाइड के साथ, तो आयोडाइड को ये आयोडीन में कन्वर्ट कर देता है, खुद हमेशा किसमें कन्वर्ट होगा? सी आर थ्री पॉजिटिव और वाटर। यानी कि पेपर में क्वेश्चन आ जाए, सिर्फ इतना सा ही छोड़ दें, प्रोडक्ट क्या लिखने हैं और उनको बैलेंस कैसे करना है, क्या वो सब हमने सीख लिया है? यस सर। हालांकि ये काम इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का था, बट हमने यहीं पर ही कर लिया है। नेक्स्ट, पोटेशियम परमैंगनेट टाइट्रेशन, जिनको आप स्कूल में करते भी होंगे और टीचर कहता होगा एंड पॉइंट में लाइट पिंक कलर आना चाहिए, बट आपने करते करते, ठीक है ना, तो इनिशियल वॉल्यूम रिकॉर्ड करी होती है, कभी कभी कुछ ऐसे हालत होते हैं आपके, और यहाँ कलर भी हॉट पिंक आ जाता है ना, गर्ल्स कहती हैं हॉट पिंक। KMnO4 एक अच्छा है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, एसिडिक मीडियम में भी, बेसिक मीडियम में भी और न्यूट्रल मीडियम में भी, तीनों अलग अलग मीडियम में इसका एंड प्रोडक्ट अलग अलग होगा। एसिडिक मीडियम में ये Mn2 पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाता है, न्यूट्रल मीडियम में या वीकली बेसिक लिखा हो या बेसिक लिखा हो, ठीक है, तो ये MnO2 में कन्वर्ट हो जाता है। बट अगर कहीं स्ट्रांगली बेसिक लिखा हो तो ये मैंगनेट आयन में कन्वर्ट होता है। ये प्लस सेवन से प्लस टू में जा रहा है तो एन फैक्टर फाइव होगा, प्लस सेवन से प्लस फोर में जा रहा है सर एन फैक्टर थ्री होगा, प्लस सेवन से प्लस सिक्स में जा रहा है एन फैक्टर वन होगा। सर पेपर में कभी क्वेश्चन आ गया और KMnO4 basic medium लिखा हुआ है, वर्ड स्ट्रांगली बेसिक नहीं यूज किया हुआ है, तो आप यही यूज करेंगे। सर वीकली बेसिक लिखा हुआ है, यही यूज करेंगे। न्यूट्रल लिखा हुआ है तब भी यही होगा, ठीक है। हाँ, स्पेशली वर्ड लिखा गया हो स्ट्रांगली बेसिक मीडियम, तब MnO4 नेगेटिव MnO4 2 नेगेटिव में कन्वर्ट होगा। अदरवाइज बेसिक हो, न्यूट्रल हो, वीकली बेसिक हो, आप यही मान के चलेंगे। हमें जो पढ़ना है वो पढ़ना है KMnO4 in acidic medium, KMnO4 in acidic medium, ये भी फ्यूजन शो करता है। समझ गए हैं, फेरस को फेरिक में, सल्फाइड को सल्फेट में, स्टैनस को स्टैनिक में, एच टू एस को सल्फर में, एस ओ टू को सल्फेट में, आयोडाइड को आयोडीन में, ऑक्सालेट को सी ओ टू में और नाइट्राइट को नाइट्रेट में कन्वर्ट करता है। ठीक है सर, KMnO4 न्यूट्रल में या बेसिक मीडियम में क्या करता है? KMnO4 न्यूट्रल या बेसिक मीडियम में क्या करता है? दैट इज आयोडाइड को आयोडेट में कन्वर्ट कर देता है। मीडियम अगर एसिडिक होगा तो आयोडाइड को आयोडीन में कन्वर्ट करेगा, बट न्यूट्रल या बेसिक होगा तो आयोडाइड को आयोडेट में कन्वर्ट करेगा। यहां पर इसका एन फैक्टर 6 आएगा, यहां पर आयोडीन का एन फैक्टर 1 आएगा। नेक्स्ट टाइट्रेशन में आयोडीमेट्रिक टाइट्रेशन, ठीक है, आयोडीमेट्रिक में आयोडीन एक बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा, खुद रिड्यूस होगा, दूसरों को क्या करेगा, ये ऑक्सीडाइज करेगा। सर ये किनको ऑक्सीडाइज कर सकता है? ठीक है, वहां हमने फ्यूजन लिखा था, याद होगा आपको, न्यूक्लियर फ्यूजन स्टार्स में होती है, तो यहां पर हम लिखेंगे स्टार्स। एक तो स्टैनस को टैनिक में, मेनली ये आएगा हमें, थायोसल्फेट को टेट्राथायोनेट में, थायोसल्फेट होता है और टेट्राथायोनेट ये होता है। आर्सीनाइट को आर्सीनेट में, A S O three three negative को A S O four three negative. N factor 2 आना है, 1 आना है, 2 आना है, ठीक। And the last one is iodometric. Iodometric में क्या होगा? आयोडाइड एक बहुत अच्छे रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करेगा, खुद ऑक्सीडाइज हो जाएगा और दूसरों को क्या करेगा, रिड्यूस करेगा। सर किसको कर सकता है? आज ही पढ़ लिया हमने कि एम एन ओ फोर जब एसिडिक मीडियम में था तो आयोडाइड खुद आयोडीन में कन्वर्ट हो जाता था, इसको एम एन टू पॉजिटिव में कन्वर्ट कर देता था। सिमिलरली डाइक्रोमेट आयन भी जब एसिडिक मीडियम में था तो खुद ये सी आर आयोडीन में कन्वर्ट हो जाता था और इसको सी आर थ्री पॉजिटिव में कन्वर्ट कर देता था।
इसी के साथ बेटा हमारी ये आज की क्लास फिनिश होती है। जो टॉपिक है इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वाला, वो ऑब्वियसली इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में डील किया जाता है, इसी कारण उसको यहाँ पर डील नहीं किया गया है, ठीक है। मजा आया होगा आपको बैलेंसिंग सीखने में, रेडॉक्स टाइट्रेशन के बारे में पढ़ने में, ठीक है। मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट क्लास में। Thanks for giving us your time. Thank you बच्चों।